Bihar में मंत्रिमंडल विस्तार और 2024 के प्रहार की तैयारी Bihar से शुरू हो चुकी है और आज ब्रेकिंग विद एजेंडा में चर्चा का विषय भी यही रहेगा। आज Bihar में नीतीश मंत्रिमंडल का विस्तार हो रहा है, जिसमें बड़ी खबर, बड़ी पार्टी होने की वजह से RJD का दबदबा साफ तौर पर नजर आ रहा है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक आज 31 मंत्री शपथ लेंगे, जिसमें 16 RJD से, 11 जेडीयू से, दो कांग्रेस से और एक मांझी के बेटे के साथ एक निर्दलीय शपथ लेने जा रहा है। इस विस्तार से कहीं खुश कहीं गम वाला सिलसिला भी शुरू हो गया है। हम बात कर रहे हैं उपेंद्र कुशवाहा की। उपेंद्र कुशवाहा का नाम लिस्ट से कटने पर वो नाराज बताए जा रहे हैं और नाराजगी का सियासी खेला भी शुरू हो चुका है। इधर बीजेपी दिल्ली में नेता प्रतिपक्ष किसको बनाए इसका मंथन कर रही है। तो आज चर्चा का विषय यही है कि सारे जोड़ तोड़ करने वाली बीजेपी को क्या Bihar की तरह 2024 में नीतीश देश से किनारे कर पाएंगे? क्या नीतीश Bihar में जातीय समीकरण बनाकर देश की राजनीति में अपनी धमक बना पाएंगे? और सबसे अहम, बीजेपी के साथ गठबंधन में तेरह मंत्री और RJD के साथ गठबंधन के घटकर ग्यारह मंत्री अपनों को समझा पाएंगे? ऐसे में कई सवालों की आज करेंगे बड़े पैनल के साथ बड़ी चर्चा। और सबसे अहम, क्या नीतीश का Bihar और उसके बाद देश में प्रताप दिखाई देगा या फिर तेजस्वी तेज प्रताप की चलेगी? इसी मुद्दे पर और होगी चर्चा, लेकिन सबसे पहले बीजेपी का सियासी जो आरोप है वो सुन लीजिए।